आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question क्या है that we have to solve the given equations using Cramer's rule. ठीक है, तो इक्वेशन क्या है हमारे पास, four m plus six n, four m plus में six n equal to fifty four and three m plus में two n equal to twenty eight. Okay, करते हैं हम यहाँ पे इस इक्वेशन को टू से डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, तो ये जो इक्वेशन है ये क्या बन जाएगी अब हमारे पास, टू एम प्लस में three n equal to twenty seven. ठीक है, तो अब ये दोनों इक्वेशंस हमारे पास, इन दोनों को सॉल्व करके m एंड n की हमें वैल्यू निकालनी है। ठीक है, यूजिंग Cramer\'s रूल। तो डिस्कस कर लेते हैं कि Cramer\'s रूल होता क्या है। Cramer\'s रूल ये क्या कहता है कि सपोज हमारे पास कोई भी दो इक्वेशंस हैं इन टू वेरिएबल्स की ए वन एम प्लस में b one n equal to c one and a two m plus में b two n equal to c two. ठीक है, ये दो कोई भी इक्वेशंस हैं। तो सबसे पहले हम वैल्यू निकालते हैं d की। D क्या होगा, जो कोफिशिएंट्स हैं m एंड n के उनका डिटर्मिनेंट, तो a one a two and b one b two. ठीक है, देन हम वैल्यू निकालेंगे डी एम की, ये इक्वल होगा जो कॉन्स्टेंट्स हैं पहले वो, देन n के coefficients b one and b two, then हम वैल्यू निकालते हैं डी एन की। ठीक है, तो डी एन इक्वल होगा जो सबसे पहले m के कोफिशिएंट्स हैं a one and a two and जो कॉन्स्टेंट्स है c one and c two. ठीक है, तो हमारे पास जो m है उसकी वैल्यू होगी डी एम अपॉन में d एंड जो n है उसकी वैल्यू होगी डी एन अपॉन में d। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे d, dm और dn लिख लेते हैं। तो d क्या होगा, m एंड n के कोफिशिएंट्स, तो थ्री टू टू थ्री। ठीक है, अब dm इक्वल होगा जो पहले कांस्टेंट है ट्वेंटी एट एंड ट्वेंटी सेवन, अब जो n के कोफिशिएंट है वो two and three, and dn equal होगा जो सबसे पहले m के कोफिशिएंट्स है थ्री एंड टू, अब जो कांस्टेंट है ट्वेंटी एट एंड ट्वेंटी सेवन। ठीक है, तो अब इनका डिटर्मिनेंट निकालना है, तो d will be equal to three into three nine minus में two into two four, that is equal to five. अब निकालते हैं वैल्यू ऑफ डी एम। ठीक है, तो डी एम इक्वल होगा ट्वेंटी सेवन इंटू टू, सॉरी पहले ट्वेंटी एट को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ट्वेंटी एट इंटू थ्री ये इक्वल होता है एट्टी फोर के, माइनस में ट्वेंटी सेवन इंटू टू ये इक्वल होता है फिफ्टी फोर के। ठीक है, तो ये इक्वल आएगा हमारे पास थर्टी के। अब निकालते हैं वैल्यू ऑफ डी एन, तो थ्री इंटू ट्वेंटी सेवन ये इक्वल होता है एट्टी वन के, माइनस में टू इंटू ट्वेंटी एट ये इक्वल होता है फिफ्टी फोर के, तो हमारे पास डी एन की जो वैल्यू है वो बनेगी ट्वेंटी फाइव। ओके, तो m की वैल्यू क्या होगी, dm अपॉन में d, तो 30 divided by 5 that is equal to 6, ठीक है। एंड dn की वैल्यू क्या होगी, 25 divided by 5 that is equal to 5, ठीक है। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या होगा, दैट जो m है, m is equal to 6 and n is equal to 5, ठीक है। So this is the answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।